C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा एक की गणित की ध्वनि पुस्तक आनंदमय।
पाठ चार, दस बनाएँ, पृष्ठ तैंतीस। बिंदुओं वाला कीड़ा। क्या आपने कभी ऐसा कीड़ा देखा है? इसके शरीर पर बहुत सारे बिंदु होते हैं। क्या आपने कभी इन बिंदुओं को ध्यान से देखा है? यहाँ पर चित्र के माध्यम से एक बहुत ही छोटा सा कीड़ा बनाया गया है, जिसके ऊपर बिंदु बने हुए हैं।
कीड़े पर बिंदुओं की संख्या को लिखिए।
यहाँ पर चार चित्र दिए गए हैं। चारों ही चित्रों में एक बिंदुओं वाला कीड़ा बनाया गया है। साथ ही एक जगह दी गई है, जिनमें आपको बिंदुओं की संख्या को गिनकर लिखना है।
आइए कुछ वस्तुओं जैसे इमली के बीज, कंकड़, बटन, बिंदी इत्यादि से कुछ डिज़ाइन बनाएँ एवं प्रत्येक डिज़ाइन में बिंदुओं की संख्या बताएँ।
यहाँ पर एक चित्र दिया गया है। इस चित्र में बटन के माध्यम से कुछ डिज़ाइन बनाया गया है। आपको भी ऐसा ही करना है और ऐसा करने में आपको इमली के बीज, कंकड़, बटन, बिंदी इत्यादि का प्रयोग करना है। पृष्ठ चौंतीस।
लाल बिंदियों के लगाने से बनी संख्या को पहचानिए और लिखिए।
यहाँ पर चौकोर आकार का एक चित्र दिया गया है। इस चित्र में कुछ बिंदियाँ हैं। इन बिंदियों में से कुछ बिंदियाँ लाल रंग की हैं। आपको लाल रंग की बिंदियों के लगाने से बनी संख्या को पहचानना है और लिखना है।
आओ खेलें। मित्र के साथ खेलिए, पासा फेंकिए और उन खानों में रंग भरिए जिनमें उतने ही बिंदु हैं जितने आपके पासे पर आए हैं।
यहाँ पर एक चित्र दिया गया है। इस चित्र में बिंदुओं के माध्यम से पासे पर आने वाली अलग-अलग संख्याएँ दी गई हैं। आपको अपने मित्र के साथ पासा फेंकना है और उन खानों में रंग भरना है जितने बिंदु आपके पासे पर आए हैं। यहाँ पर आपको कुछ जगह दी गई है जिनमें आपको लिखना है मेरा रंग और मित्र का रंग। अपना रंग चुनकर उसे भरिए। जिस बच्चे के अधिक रंगीन खाने होंगे वो जीत जाएगा।
बच्चों को बिना गिने संख्याओं की पहचान करने में सहायता के लिए बिंदु फ्लैश कार्ड का उपयोग करें। शिक्षक एक से नौ तक की संख्याओं के विभिन्न आकार एवं डिज़ाइन के बिंदु युक्त पैटर्न के कार्ड बना सकते हैं।
पृष्ठ 35।
टूटते बटन। गोला बंदर ने अपनी पसंद की चार बटन वाली कमीज पहनी और वो केले के बाग में पहुँच गया। उसे केले खाना बहुत पसंद था, जिस कारण वो खूब सारे केले खा गया। सोचो, अधिक केले खाने से क्या हुआ होगा?
उसका एक बटन टूट गया, लेकिन उसने केले खाने नहीं छोड़े, जिससे उसकी कमीज के बटन एक-एक करके टूटते गए।
यहाँ पाँच चित्र दिए गए हैं। पाँचों चित्रों में चार, तीन, दो, एक और शून्य बटन दिए गए हैं। ये वो बटन हैं जो गोला बंदर की कमीज पर अभी बाकी हैं। आपको ये बटन गिनकर उनकी संख्या लिखनी है। एक संख्या यानी शून्य उदाहरण के लिए दी गई है।
अंत में बंदर की कमीज पर रह गए बटनों की संख्या पर चर्चा करें। बच्चों को उनके आसपास ऐसी वस्तुओं के नाम बताने के लिए कहें जिनकी संख्या शून्य है। उन्हें यह समझने में सहायता करें कि शून्य भी एक, दो, तीन और अन्य संख्याओं की तरह ही एक संख्या है। बच्चों से संतुलित भोजन खाने के लाभ और आवश्यकता से अधिक खाने के नुकसान के विषय में चर्चा करें।
पृष्ठ छत्तीस। पेड़ की टहनी पर बैठी चिड़ियों की संख्या लिखिए। यहाँ पर चार चित्र दिए गए हैं। हर चित्र में एक टहनी है और उस पर कुछ चिड़ियाँ बैठी हैं। आपको गिनकर यह बताना है कि कौन सी टहनी पर कितनी चिड़ियाँ बैठी हैं।
शून्य लिखिए।
यहाँ पर शून्य का एक चित्र बनाया गया है और बिंदुओं के माध्यम से यह बताया गया है कि आपको शून्य आकार कैसे बनाना है। साथ ही अभ्यास के लिए कुछ जगह दी गई हैं। आपको इन जगहों में शून्य लिखकर शून्य लिखने का अभ्यास करना है।
सोचो और बताओ। क, आपको रात में कितने सूरज दिखते हैं? ख, आपको दोपहर में कितने चाँद दिखते हैं?
ठोस वस्तुओं का उपयोग करके उनमें से एक-एक वस्तु बारी-बारी से कम करके शून्य को समझने में सहायता करें। ऐसी स्थितियों पर चर्चा करें जहाँ कोई वस्तु अनुपस्थित हो और उसे शून्य वस्तुएँ कहें, जैसे कक्षा में शून्य बस है। साथ ही शुरुआत में बच्चों को पाँच से शून्य तक गिनती गिनने और बाद में नौ से शून्य तक उल्टी गिनती गिनने के लिए प्रेरित करें। पृष्ठ सैंतीस।
दसवां जन्मदिन।
आज आस्था का दसवां जन्मदिन है। उसके पिताजी ने सबके लिए हलवा बनाया। वह अपने मित्रों के साथ अपना जन्मदिन मना रही है।
यहाँ पर एक चित्र दिया गया है, जिसमें एक बच्ची आस्था का दसवां जन्मदिन मनाया जा रहा है। इस चित्र में लिखा है, जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएँ। इस चित्र में आस्था के माता-पिता हैं और साथ ही साथ उसके कुछ मित्र भी। बहुत से दिए जल रहे हैं। आस्था कहती है,
मैं नौ साल की थी और अब एक और साल बाद मैं दस साल की हो गई। नौ और एक मिलकर दस होते हैं।
यहाँ पर चित्र के माध्यम से उंगलियों से दस की संख्या बनाई गई है।
उसने अपने जन्मदिन पर रिक्त स्थान दिए जलाए।
वस्तुओं की संख्या गिनिए और नीचे लिखिए। यहाँ पर पाँच चित्र दिए गए हैं। पहले चित्र में मोती, दूसरे में लड्डू, तीसरे में रंग, चौथे में केले और पांचवें में पत्तियाँ बनाई गई हैं। आपको गिनकर इन वस्तुओं की संख्या लिखनी है। पृष्ठ अड़तीस।
आओ करें। गिनिए और दस रंगीन मोतियों वाली लड़ी बनाइए।
यहाँ पर चार चित्र दिए गए हैं। क, ख, ग और घ। आपको इन चित्रों में दिए गए मोतियों को गिनना है और दस रंगीन मोतियों वाली लड़ी बनानी है।
बटनों का चित्र बनाकर दस का एक फ्रेम तैयार कीजिए।
यहाँ पर चार चित्रों के माध्यम से बटनों के चार फ्रेम दिए गए हैं। क, ख, ग और घ। आपको इनमें बटनों का चित्र बनाकर दस का एक फ्रेम तैयार करना है। पृष्ठ उनतालीस।
मजेदार पाँच और दस। पैटर्न के अनुसार छड़ी द्वारा बांटी गई संख्याओं के जोड़े बनाइए।
यहाँ पर चित्र के माध्यम से सीपियाँ और एक छड़ी बनाई गई है। इसे पैटर्न के अनुसार छड़ी द्वारा बांटी गई संख्याओं के जोड़े में आपको बांटना है। उदाहरण के लिए पहले चित्र के सामने लिखा हुआ है एक और चार, यानी छड़ी से बांटने के बाद छड़ी के बाईं ओर एक की संख्या है और छड़ी की दाईं ओर चार की संख्या है। वैसे ही बाकी चार चित्रों में बाएँ और दाएँ कितनी संख्या है, ये आपको गिनना है और दिए गए स्थान पर लिखना है।
आओ खेलें।
आइए उंगलियों का एक नया खेल खेलें। कोई तीन उंगली दिखाइए। आपके मित्र को पाँच बनाने के लिए शेष उंगलियाँ दिखानी हैं।
पृष्ठ चालीस, संख्या दस के जोड़। आइए इसी खेल को दोनों हाथों की उंगलियों से खेलें। एक बच्चा कुछ उंगलियाँ दिखाएगा, दूसरे बच्चे को उसकी बंद उंगलियों के बराबर उंगलियाँ दिखानी है। पैटर्न के अनुसार संख्याओं के जोड़े बनाइए। यहाँ पर उंगलियों से दिखाए गए संख्या के कुछ चित्र दिए गए हैं। पहला चित्र उदाहरण के तौर पर बनाया गया है, जिसमें संख्या भी दी गई है। इसमें खुली हुई उंगली एक है और बाकी नौ। उसके सामने कुल लिखा हुआ है दस। बिल्कुल वैसे ही आपको सभी चित्रों में यह गिनना है कि कितनी उंगलियाँ हैं और कुल मिला के उसकी संख्या कितनी हुई। पृष्ठ इकतालीस।
आओ खेलें कार्ड का खेल। संख्या कार्ड्स शून्य से दस तक के सेट। सभी कार्डों को इस तरह रखें कि लिखी हुई संख्या दिखाई न दे। एक बच्चा एक कार्ड उठाता है और इस प्रकार रखता है कि कार्ड पर लिखी संख्या सभी को दिखाई दे। इसी प्रकार दूसरा बच्चा कोई दूसरा कार्ड उठाता है एवं पहले कार्ड की तरह ही रखता है। यदि दोनों कार्डों पर लिखी संख्याओं का जोड़ दस होता है तो दूसरा बच्चा दोनों कार्डों को रख लेता है। इसके बाद फिर पहले बच्चे की बारी आएगी जो फिर एक कार्ड उठाएगा और खेल ऐसे ही चलता रहेगा।
शून्य से बीस तक गिनती। सिमरन नागपुर में रहती है। वो संतरे रखने में अपने पिताजी की सहायता कर रही है। एक डिब्बे में दस संतरे आ सकते हैं। आइए संतरे गिने। यहाँ पर चित्र के माध्यम से संतरों के डिब्बे और उनके सामने उनकी गिनती दी हुई है। संतरों और डिब्बों के हिसाब से दी गई संख्याएँ हैं दस, कुल हुए दस, दस और एक कुल हुए ग्यारह, दस और दो कुल हुए बारह।
बच्चों को पाँच और दस की संख्या विभाजन याद रखने में सहायता करने के लिए मौखिक कार्य के अवसर दें। उदाहरण के लिए, यदि शिक्षक दो कहे तो बच्चा पाँच के संख्या विभाजन के लिए तीन कहे। इसी प्रकार यदि शिक्षक चार कहे तो बच्चा दस के संख्या विभाजन के लिए छह कहे।
इसके पश्चात बच्चों को 10 से आगे गिनने के लिए कहें। हर संख्या पिछली संख्या से एक अधिक होती है। बच्चों का ध्यान इस तथ्य की ओर आकर्षित करें।
पृष्ठ संख्या बयालीस। यहाँ पर संतरों के डिब्बे और उनमें दिए गए संतरों की संख्या लिखी गई है। ये संख्याएँ कुछ इस प्रकार हैं। दस और तीन हुए तेरह।
दस और चार बने चौदह।
दस और पाँच बने पंद्रह।
दस और छह बने सोलह।
दस और सात हुए सत्रह।
दस और आठ हुए अठारह।
दस और नौ हुए उन्नीस।
दस और दस बने बीस।
पृष्ठ तिरतालीस।
क्रम में संख्याएँ लिखिए।
यहाँ पर एक चित्र दिया गया है। चित्र में ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस और बीस की संख्या दी गई है। इन सभी संख्याओं के नीचे रिक्त स्थान है, जिनमें आपको इन्हीं संख्याओं को लिखकर इन संख्याओं को लिखने का अभ्यास करना है।
बीस तक की गिनती के लिए मूर्त वस्तुओं के दस के समूह एवं इकाइयों का उपयोग करें। शिक्षक बच्चों को बीस की संख्या तक मुट्ठी भर बीज या बटन दें। पहले बच्चों से बीजों की संख्या का अनुमान लगाने को कहें, फिर समूह बनाकर गिनने को कहें। बच्चों से बातचीत करें कि किसका अनुमान सटीक या सबसे पास है। बच्चों को अनुमान लगाने और तर्क देने के लिए प्रोत्साहित करें।
पृष्ठ चवालीस। यहाँ पर दो चित्र दिए गए हैं। पहले चित्र में कुछ डंडियाँ बनाई गई हैं और दूसरे में कुछ पत्तियाँ हैं। आपको गिनकर लिखना है कि कितनी डंडियाँ हैं और कितनी पत्तियाँ हैं।
अब दी गई संख्या के अनुसार 10 के फ्रेम में रंग भरिए। यहाँ पर तीन संख्याएँ दी गई हैं, चौदह, उन्नीस और सोलह, और उनके सामने अलग-अलग फ्रेम दिए गए हैं। आपको संख्या के अनुसार इन फ्रेम में रंग भरने हैं।
खाली स्थानों में क्रम में संख्याएँ लिखिए। यहाँ पर संख्याओं के लिए अलग-अलग स्थान बनाए गए हैं। इनमें से कुछ स्थानों में संख्याएँ लिखी हुई हैं और बाकी कुछ स्थान रिक्त हैं। आपको संख्यानुसार रिक्त स्थानों को भरना है। पृष्ठ 45।
दस के समूह पर घेरा लगाइए एवं संख्या से मिलान कीजिए।
यहाँ पर एक चित्र दिया गया है। चित्र में चार अलग-अलग वस्तुएँ दिखाई गई हैं। फूल, मोती, बटन और पत्तियाँ। साथ ही चार संख्याएँ दी गई हैं। सत्रह, सोलह, बीस और दस। आपको घेरा लगाकर दस के समूह पर संख्या से मिलान करना है।
कुछ बच्चों ने खेलते हुए टावर बनाए।
यहाँ पर एक चित्र दिया गया है। इस चित्र में दो बच्चे खेल रहे हैं और उन्होंने खेलते हुए डिब्बों से टावर बनाए हैं।
क सबसे ऊँचे टावर पर सही का चिन्ह लगाइए। ख कौन से टावर में सबसे अधिक संख्या में डिब्बे लगे हैं? टावर में लगे हुए डिब्बों की संख्या लिखिए। ग कौन से टावर में सबसे कम संख्या में डिब्बे लगे हैं? टावर में लगे हुए डिब्बों की संख्या लिखिए।
पृष्ठ छियालीस। आओ करें। क, सबसे छोटी संख्या पर गोला लगाइए। अ, आठ, बारह, छह। ब, चौदह, ग्यारह, उन्नीस।
ख सबसे बड़ी संख्या पर गोला लगाइए। अ सोलह, उन्नीस, ग्यारह। ब ग्यारह, सत्रह, नौ।
ग, पंजे के नीचे छिपी संख्या ढूंढकर लिखिए। यहाँ पर एक बिल्ली का चित्र बना हुआ है। साथ ही साथ कुछ संख्याएँ दी हुई हैं, जिनमें से कुछ छिपी हुई हैं। आपको छिपी हुई संख्या ढूंढकर लिखनी है। अ, छिपी हुई संख्या पंद्रह, सोलह, छिपी हुई संख्या अठारह।
ब छिपी हुई संख्या बारह, छिपी हुई संख्या चौदह, पंद्रह।
स, पंद्रह, छिपी हुई संख्या, छिपी हुई संख्या, छिपी हुई संख्या उन्नीस।
द तेरह, छिपी हुई संख्या पंद्रह, छिपी हुई संख्या, छिपी हुई संख्या।
घ, संख्याओं को सबसे बड़ी से सबसे छोटी के क्रम में लिखिए। यहाँ पर छह संख्याएँ दी गई हैं। संख्या है ग्यारह, तीन, सोलह, बीस, तेरह और नौ। यहाँ पर छह रिक्त डिब्बे बनाए गए हैं।
आपको इन डिब्बों में संख्याओं को सबसे बड़ी से सबसे छोटी के क्रम में लिखना है।
बच्चों को अपने तरीके से निर्णय लेने दें कि कौन सी संख्या बड़ी है। उनसे पूछें कि उन्होंने ऐसा निर्णय क्यों लिया है। बच्चों को यह समझना चाहिए कि 11 में चार और जोड़ने से 15 बनता है, इसलिए संख्या 15 संख्या 11 से बड़ी होती है। इसी प्रकार 20 तक की संख्याओं में करें।
पृष्ठ सैंतालीस, अंग, गिनिए और लिखिए। यहाँ पर दो चित्र बनाए गए हैं। इन चित्रों में डिब्बे और पतंग बनाई गई है। अ, डिब्बों की संख्या गिननी है और लिखनी है। ब, पतंग पर दिए गए सफ़ेद बिंदुओं की संख्या को गिनना है और लिखना है।
च एक से बीस तक संख्या बिंदुओं को जोड़िए।
यहाँ पर एक पशु या पक्षी का चित्र बनाया गया है। इस पशु या पक्षी के चित्र में एक से बीस तक की संख्या दी गई है। आपको इन संख्याओं के बिंदुओं को जोड़कर यह बताना है कि ये पशु है या पक्षी।
परियोजना कार्य। क अपने आसपास दस ऐसी वस्तुएँ ढूंढिए जो बिंदी के पत्ते जैसे दस के समूह में हों। ख गत्ते के पुराने डिब्बों, पुराने कार्डों इत्यादि का इस्तेमाल करके एक से बीस तक के संख्या कार्ड बनाइए।
शिक्षक बच्चों का अवलोकन करें कि वे समूह की पहचान करते हुए आगे गिनती करते हैं।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा एक की गणित की ध्वनि पुस्तक आनंदमय। वाचन स्वर वैभव श्रीवास्तव और ममता मलकानी। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो। ध्वनि मयंक कुमार। निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती। निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.